प्राचिन रिष्ता है, एक्सलिसिस भारत जी ट्वेंटी का जिम्मा ऐसे समय ले रहा है जब विश्व जियो पोलिटिकल तनावों, आर्थिक मंदी, खाद्यान्य और उर्जा की बड़ी हुई कीमतों और महामारी के दिर्गकालिन दुस्प्रभावों से एक साथ जूज रह है, ऐसे समय विश्व जी ट्वेंटी की तरफ आशा की नजर से देखता है, आज मैं ये आश्वासन देना चाहता हूं कि भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्ष्ता इंक्लूजीव, एंबिशियस, डिसिसिव और एक्सियन ओरियेंटेड होगी, एक्सेलेंसी, अगले एक साल में हमारा प्रैतन रहेगा कि जी ट्वेंटी नए विचारों की परिकल्पना के लिए और सामुहिक एक्षन को गती देने के लिए एक ग्लोबल प्राइम मूवर की तरह काम करें, प्राकूरतिक संसाधनों पर ओनर्शिप का भाव आज संगर्श को जन्म दे रहा है और परियावरण की दुरदर्शा का मुख्य कारण बना है, प्लैनेट के सुरक्षित भविश के लिए ट्रस्ट्रिशिप का भाव ही समाधान है, इसमें लाइफ याने लाइफ स्टाइल फॉर एन्वार्मेंट अभियाम एक बड़ा योगदान दे सकता है, इसका उद्देश सस्टेडेमल लाइफ स्टाइल को एक जन आंदोलन बनान है, एक्सलेंसीज, आज आवशक्ता है कि विकास के लाब सर्वस परसी और सर्वस समावेश्टी हो, हमें विकास के लाबों को ममभाव और समभाव से मानो मात्र तक पहुंचाना होगा, वैश्विक विकास महिलाओं की भागिदारी के बिना समभव नहीं है, हमें अपने जी ट्वेंटी एजेंटा में विमेन लेड डेवलोप्मेंट पर ट्राफ्टिक का बनाय रखनी होगी, बिना शांती और सुरक्षा, हमारी आने वाली पीडिया, आर्थिक वृद्धी या टेक्नोलोजिकल इनोवेशन का लाब नहीं ले पाएगी, जी ट्वेंटी को शांती और सहार्द के पक्षमें एक द्रड संदेश देना होगा, यह सभी प्रात्विक्ताएं भारत की जी ट्वेंटी अत्रिक्ता की थीम, वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर में ग्रहन करना हर भारति के लिए गर्व का आउसर है, हम अपने देश के विविन सहरों और राज्यों में जी ट्वेंटी की बैठके आउजित करेंगे, हमारे अतित्यों को भारत की अध्भुत्ता, विवित्ता, समावेसी परंपराओं और सांस्कृतिक समर्द्य का पूरा अ अनुभव मिलेगा, हमारी कामना है कि आप सभी मधर अब डेमोकरसी भारत में इस अध्वित्य उत्सव में सहभागी होंगे, साथ मिलकर हम जी ट्वेंटी समू को वैश्विक बदलाव का कैटलिस्ट बनाएंगे, बहुत बहुत धन्यवाद अख स्क्राइब करेंदी इस अध्यवाद। झाल